रितेश पांडे के बाद अब कल्लू भी समर सिंह से मिलने के लिए जेल जाएंगे। जी हाँ, समर सिंह आकांक्षा दुबे के परिवार वालों के लिए, आकांक्षा दुबे के चाहने वालों के लिए, उनके फैंस के लिए भले ही दोषी हैं, आकांक्षा दुबे के हत्यारे हैं, आकांक्षा दुबे मौत मामले के सबसे बड़े आरोपी हैं, लेकिन सच तो ये है कि समर सिंह आज भी भोजपुरी इंडस्ट्री वालों के लिए कलाकार हैं, अपने चाहने वालों के लिए देसी स्टार हैं। कल्लू और रितेश पांडे जैसे बड़े सुपरस्टार के लिए उनके भाई हैं। तभी तो जेल में रहने के बावजूद भी रितेश पांडे बिना किसी को बताए चोरी से जाकर समर सिंह से मिलते हैं और ये बात किसी को पता तक नहीं चलता। खैर, अब ऐसी खबर सामने आ रही है कि रितेश पांडे के बाद अब भोजपुरी सुपरस्टार कल्लू भी आकांक्षा दुबे की तथाकथित हत्यारे समर सिंह से मिलने के लिए बनारस के जिला जेल में जाएंगे, क्योंकि वो समर सिंह को अपना भाई मानते हैं। और कल्लू के अनुसार अभी तक ये साबित नहीं हो पाया है कि आकांक्षा दुबे मौत मामले का असली दोषी कौन है, और जब तक ये साबित नहीं हो जाता है तब तक हम किसी को दोषी नहीं मान सकते हैं। ये तय करना कानून का काम है कि इस पूरे मामले में किसका हाथ है, और यही लाइन कहीं ना कहीं भोजपुरी गायक रितेश पांडे ने भी कहा था और अब वही बात कल्लू भी कह रहे हैं कि समर सिंह दोषी है या नहीं, हमको इस बात से कोई मतलब नहीं है। और यही बात रितेश पांडे ने भी कहा था। रितेश पांडे ने भी कहा था कि समर सिंह दोषी हैं या नहीं, हमको इस बात से कोई मतलब नहीं है, ये तय करना कोर्ट का काम है, ये फैसला कोर्ट का होगा, लेकिन समर सिंह हमारे भाई की तरह है। रितेश पांडे ने कहा था कि हमको याद है कि मेरे संघर्ष के दिनों में समर सिंह ने मेरा बहुत साथ दिया है। हम दोनों भाइयों ने अपने शुरुआती दिनों में बनारस में एक साथ स्ट्रगल किया है। ऐसे में समर सिंह गलत हो या सही हो, इस बात को सोचे बगैर मेरा कर्तव्य बनता था कि मैं समर सिंह से जेल में मिलने जाऊं और मैं उनके जन्मदिन पर उनको बधाई देने के लिए बनारस की जिला जेल में जाऊं। बाकी कल्लू समर सिंह से मिलने कब जाएंगे ये हम आपको आगे की वीडियो में बताएंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ है कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं Janta junction. रितेश पांडे समर सिंह से उनके जन्मदिन पर मिलने गए, ये बात किसी को पता नहीं थी। इस बात का खुलासा तो तब हुआ जब धर्म दुबे नाम के यूट्यूबर ने रितेश पांडे से अपने इंटरव्यू में समर सिंह के बारे में पूछा। तब रितेश पांडे ने बताया कि हाँ, मैं समर सिंह के जन्मदिन पर उनसे मिलने के लिए बनारस की जिला जेल में गया था। उसके बाद धर्म दुबे ने कल्लू का इंटरव्यू लिया और जब कल्लू से पूछा कि समर सिंह पर जैसे ही आरोप लगा वैसे ही पूरी भोजपुरी इंडस्ट्री ने समर सिंह से दूरी बना ली। एकमात्र भोजपुरी गायक रितेश पांडे ही ऐसे थे जो समर सिंह से उनके जन्मदिन पर जाकर जिला जेल में मिले थे। आप भी बनारस के रहने वाले हैं, आपने कभी समर सिंह से मिलने का प्रयास क्यों नहीं किया? तो इसके जवाब में कल्लू ने कहा कि देखिए, मैं एक बार किसी की शादी में गया था, वहां मेरी अफजल से मुलाकात हुई थी। अब अफजल कौन है यह हमको नहीं पता, इसलिए हम इस पर कोई टिप्पणी नहीं करेंगे। लेकिन कल्लू ने आगे कहा कि अफजल से मैंने समर भैया का हाल चाल पूछा था। इसके अलावा आप लोगों से भी समर भैया के बारे में पता चल जाता है, लेकिन मैंने सोचा है कि मैं बहुत जल्द ही समर भैया से मिलने के लिए जाऊंगा।
अब मेरी बड़ी इच्छा है कि मैं उनसे मिलने जाऊं, क्योंकि मैं पिछले साठ दिन से बाहर था, मैं लगातार अपने काम की वजह से ज्यादातर बाहर रहता हूं, इसलिए बनारस में रहकर भी मैं उनसे नहीं मिल पाता हूं, मुझे टाइम नहीं मिल पा रहा है कि मैं बनारस में रहकर भी उनसे मिलने जाऊं। लेकिन मैंने अपने बड़े भाई आशु बाबा को कहा है कि मुझे वक्त मिले या ना मिले, आप समर भैया से जाकर मिल लीजिएगा और मुझे जैसे ही वक्त मिलेगा, मैं जब भी अपने काम से फ्री हूंगा, मैं सबसे पहले जाकर समर भैया से जेल में मिलूंगा, क्योंकि वो मेरे भाई की तरह है। अब जब तक ये साबित नहीं हो जाता है कि आकांक्षा दुबे मौत मामले के दोषी समर सिंह है, तब तक हम उनको आरोपी नहीं कह सकते हैं, वो हमारे भाई हैं तो हैं। कल्लू कहते हैं कि हम उनसे मिले या ना मिले, लेकिन उनकी टीम से ये पता चलता रहता है कि उनका हालचाल क्या है, वो जेल में कैसे है, उनकी स्थिति कैसी है, ये सब हम पूछते रहते हैं। बस मैं भगवान से ये प्रार्थना करता हूं कि किसी के साथ भी गलत ना हो, वो जो सही में आरोपी है उसको सजा मिले, जो आरोपी ना हो उसको सजा ना मिले। बाकी कल्लू की इन सारी बातों को सुनकर कहीं ना कहीं ये लगता है कि कल्लू के नजर में समर सिंह की कोई गलती नहीं है, समर सिंह के साथ जो भी हो रहा है वो बहुत गलत हो रहा है, क्योंकि आकांक्षा दुबे मौत मामले का समर सिंह से कोई लेना देना है ही नहीं। उनके ऊपर झूठा आरोप लगाया गया है, उनको फंसाया जा रहा है। ऐसे में लोगों को ये सोचना चाहिए कि समर सिंह एक कलाकार हैं, उनका अपना करियर है, उनको लोग देसी स्टार कहते हैं, इसलिए समर सिंह को जेल में नहीं रहना चाहिए, जेल से बाहर निकल जाना चाहिए। बाकी हम खुद से ये सब नहीं कह रहे हैं, हमने आपको पूरी बात बता दी, पूरा वाक्य सुना दिया कि हम किस आधार पर कह रहे हैं कि अब रितेश पांडे के बाद भोजपुरी सुपरस्टार Arvind Akela उर्फ कल्लू भी समर सिंह से मिलने के लिए बनारस की जिला जेल में जा सकते हैं। और अगर कल्लू समय के अभाव में समर सिंह से मिलने नहीं जा पाएंगे तो वो अपने बड़े भाई आशु बाबा, जो कि कल्लू के सारा मैनेजमेंट का काम देखते हैं, उनको कल्लू ने मैसेज कर दिया है कि आप समर सिंह से जाकर जेल में मिल लीजिएगा। तो हो सकता है कल्लू के बड़े भाई समर सिंह से मिलने बनारस की जेल में जाएंगे और आशु बाबा मिलकर आने के बाद समर सिंह से रिलेटेड जो कुछ भी बताएंगे, जो कुछ भी नया अपडेट देंगे, वो अपडेट भी हम आपको बताएंगे। फिलहाल इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं ऐसे ही किसी नए वीडियो के साथ। तब तक मुझे इजाजत दीजिए, धन्यवाद।